तो बाबा साकार हरी का हर चहरे आप सामने आ रहा है उसकी लैविश लाइफ, आलिशान आश्रम और आश्रम के स्पेशल इंतिजामात एक ऐसा ही खुनासा उसके अलवर आश्रम को लिकर हुआ है आश्रम के आसपास रहने वाले लोगों का दावा है कि वहां किसी भी इस्थान ये आदमी को गुसने तक नहीं दिया जाता था बाबा के इस एकांतवास में सिर्फ लड़कियों और आउरतों को ही जाने की पर्मिशन थी ऐसा दावा है अलवर के लोगों का स्वयंभू बाबा का अलवेला आश्रम यानि उसके रहसे लोग का एक मैया चेप्टर जिसके खुलते ही बाबा का असली चहरा दुनिया के सामने आ गया वो आश्रम जहां सर्फ लड़कियों को थी जाने की इजाज़त मैनपुरी सिलगभग 303 किलोमीटर दूर राजिस्थान का अलवर जिला अलवर जिले सहचपुरा में भी बाबा का डेड़ बिखें के करीब जमीन पर बना एक आलिशान आश्रम है जो हमेशा से इस्थानिय लोगों के लिए मिस्ट्री बना रहा लेकिन इस आश्रम के सबसे हरान करने वाला सचका केनेक्शन लड़कियों से है यानि इस आश्रम में किसी भी लोकल आदमी को एंट्री नहीं मिलती थी बलकि आश्रम में स्पेशल पास वाली महिला भक्तों को ही जाने की इजाज़त थी इस आश्रम में जब सत्संग होता था तभी आम श्रद्धालवों को अंदर जाने की इजाज़त मिलती थी सहचपुरा गाउं के लोग बताते हैं कि बाबा के इस आश्रम में गाउं के लोगों को आने जाने से रोग दिया जाता था सिर्फ बाहर से ही आने वाली महिला श्रद्धालवों और लड़कियों को आश्रम में आने की अनुमती थी महिला सेवादारों के अंदर जाने के बाद आश्रम में क्या होता था ये कोई नहीं जानता यानि बाबा के मायावी लोग में लड़कियों और महिलाओं को लेकर हमेशा से एक मिस्ट्री बनी रही इस धानिय लोग आफ दे कैमरा इन आश्रम को आयाशी का अट्टा करार दे रहे हैं बाबा की नियत पर सवार इसलिए भी उठाय जाते हैं क्योंकि उसके प्राइवेट महिला आर्मी भी जनरल गद्दाफी की तरह ही थी मीडिया रिपोर्ट्स में सूरजपाल जाटव के पूर्व सेवादार रहे रंजीर सिंग के दावे से कई संजिनी खेज सच पुजागर हुए हैं रंजीर सिंग ने अपने इंटर्व्यू में दावा किया है कि सूरजपाल जाटव के आश्रम में 16-17 साल की कई लड़िया रहती हैं जिन्हें ये अपनी शिश्या बताता है सूरजपाल इन लड़ियों से गलत काम भी करवाता है यानि टोटल परजीवाडा स्वयंभू बाबा ने सारा समराज वरेड की बुनियात पर तान रखा है लेकिन पाखंड पर खड़े उसके इस समराज की नीव अभिल चुकी है पाखंडी बाबा का चेहरा बेनकाब हो चुका है पाखंडी बाबा मुर्दे में जान फूकने का दावा करता है वो कहता है कि प्रले ला सकता है वो कहता है कि वो भगवान है वो कहता है कि उसके चरणों के धूल से हर मर्ज ठीक हो जाता है लेकिन आज से 24 साल पहले जब उसमें मुर्दे को जिन्दा करने का दावा किया था तब क्या हुआ था आखिर क्यों 24 साल पहले स्वेंभू बाबा को जेल की हवा खानी पड़ी थी पूरी कहानी आपको समझाते हैं मुर्दे में जान फूकने का दावा मौत का तमाशा बाबा की जैजैकार पाखंडी पर पहली एफ आई आर की कहानी 24 साल पुरानी बात है जगा थी आगरा का केदार नगर यहां के शमशान घाट में सफेज चादर से लिप्टी एक लड़की की लाश रखी थी चादर पल लाल कप्डा रखा था आसपास लोग हाँ जोड कर खड़े थे लड़की को कैंसर था और उसकी मौत दो दिन पहले हो चीकी थी एक बाबा ने दावा किया कि वो लड़की को जिन्दा कर देगा सैक्डो लोगों की भीड ये चमतकार देखने आई थी लड़की तो जिन्दा नहीं हुई उल्टा बाबा को पुलिस से पकड़ दिया केस दर्ज हुआ और उसे जेल जाना पड़ा अब जरा इस सबूत को देखिए देखिए बाबा के पाखन की कहानी बया करता 24 साल पुराना पुलिस रिकॉर्ड ये केस चमतकार और अंधविश्वास फैलाने के लिए दर्ज किया गया लेकिन कहानी कहा से शुरू ही वो बताते हैं आपको इसी आगरा शहर की बात है हमारे यहाँ पर एक जगा है कैदान नगर और कैदान नगर के पास ही एक शमचान घाट बना है और उस शमचान घाट के पास है मलका चबूतरा 24 साल पहले इस चबूतरे पर 17 साल की लड़की की एक लाश रखी थी सूरजपाल बाबा ने दावा किया था वो इस लड़की को जिन्दा कर देगा जैसे ही यह बात आजपास के लोगों को पता चली तो देखते ही देखते भारी भीड़े कठा हो गई लोग इसी उमीद में शमशान घाट पहुच गए कि सूरजपाल बाबा कोई चमतकार दिखाएंगे मरी हुई लड़की जिन्दा हो जाएगी सूरजपाल के सेवादारों ने कहा था कि सुबा 11 बजे लड़की जिन्दा हो जाएगी टाइम निकल गया लेकिन लड़की जिन्दा नहीं गई शमशान पर चमतकार नहोता देख उस दिन भीड बेकाबू हो गए लिहाजा शागन स्थाने के पुलिस मौके पर पहुची सूरजपाल बाबा और उसके साथियों को गिरफतार कर लिया गया शमशान घार में मौजूद महिलाएं पाखंडी बाबा की गिरफतारी से भड़क गई लेकिन पुलिस ने अपना इरादा ना बदला परो जिन्दा नहीं हुई थी उसको उस्पिटल बेहाया था हमना उसका पोस्मार्टम कराया था सब कराया था 18 मार्च 2004 को बाबा के खिलाब F.I.R. दर्च की गई इस F.I.R. में बाबा सूरजपाल के अलावा कुमरपाल, मेवाराम, प्रेमवती, कमलेश सिंग, मीना और सामवरे का नाम था पुलिस ने अपने रिकॉर्ड में दावा किया था कि इन आरोपियों ने चमतकारी शक्ती से एक यूफती को जिंदा करने का शर्यंतर रचा था इसी मामले को लेकर ये F.I.R. दर्च की गई थी बाबा के साथ ही 6 लोग इसमें नाम ज़त किये गए कहते हैं कि सूरजपाल बाबा की कोई उलाद नहीं थी उसने एक बच्ची को गोद लिया था लेकिन बच्ची को कैंसर था इसी बच्ची की मौत के बाद भक्त लाश लेकर बैट गए दावा था कि बाबा लाश को जिंदा कर देगा लाश तो जिंदा ना हुई पर बाबा पर पहली F.I.R. जरूर हुई थी तभी से यानी 24 साल से बाबा का पाखंड जारी है इस बार तो 121 मौत के बाद भी वो चमतकार दिखाने नहीं आया पता नहीं भोली भाली जनता को इन पाखंडी बाबाओं का सच कफ समझाएगा प्यूरो रिपोर्ट न्यूज इपी अलग-अलग राज्यों में करी 25 आश्रम और अकूट संपत्ति सम्हालने वाले ट्रस्ट जो लगजरी गाडियों का काफिया लेकर चलता है जिसकी काफिले में 25 से 30 गाडियां हर वक्त हुआ करती थी वो बाबा जो दान नहीं लेने का दावा किया करता है फिर भी करुणों का सामराज जो उसने खड़ा कर लिया कैसे कहां से आता है पैसा बाबा के पास चली पूरी कहाने को एक रिपोर्ट के जरीया आपको समझाते हैं बाबा के सौ करुण की सामराज का सच क्या है नहीं लेता था दान ट्रस्ट ही सोने की खडान सौ करुण से जादा के आश्रम और जमीन लगजरी कारों का काफिला आलिशान आश्रम और अस्टी सेवादार ये शान और शौकत है भोले बाबा की उस बाबा की जो दावा करता है कि एक पैसा भी दान नहीं लेता सवाल यहीं से उठता है कि जब दान नहीं लेता तो करुण का सामराज कैसे आज हम आपको बाबा की सोने की खान में लेकर चलेंगे परताल करेंगे उस पहलो की जिसके लिए इस तरह के पाखंडी धर्म का सहारा लेकर अपना धंधा चलाते हैं हम अपनी परताल में बाबा के काले सामराज के सच को समझाने की कोशिश करेंगे दरजनो आश्रम की कहानी बताएंगे हर आश्रम के नाम पर बने ट्रस की कहानी बताएंगे बाबा के सोने की खादान में दान करने वाले दानवीरों की लिस्ट बताएंगे लेकिन इन सब के बीच जो दिखाई दे रहा है उसकी बात नहीं लेकिन काले को सफेद करने वाले राज से भी परदा उठाएंगे यूज 18 के कैमरे पर कई गवाहों ने बाबा के डर से बोलने से इंकार किया लेकिन आफ दा कैमरा उन्होंने दावा जरूर किया कि सरकारी नौकरी पर बैठे ये लोग अपनी काली कमाई ट्रस में खपाने का काम करते हैं हम इस दावे की पुष्टी तो नहीं करते लेकिन सवाल जरूर उठाते हैं आखिर 20,000 से 25,000 की नौकरी करने वाली लोग ये लाखों में दान कहां से लाते हैं बाबा के खेल के दो पहलू एक आश्रम और ट्रस्ट दूसरा सत्संग आश्रम में कोई भी दान कर सकता है जबकि सत्संग में सिर्फ हम कमेटी के जरिये ही खर्च का पैसा जुटाय जाता था यहीं से हम कमेटी का खेल शुरू हो जाता है माल लो आपको कोई सत्संग कराना है तो इसके लिए बाबा सिर्फ संदेश हम कमेटी के पास भीजता था फिर हम कमेटी सत्संग में होने वाले खर्च से लेकर इंतिजाम तक का जिम्मा समालती था अब जरा हम कमेटी के रोल को समझते हैं एक हम कमेटी में 80 से 90 लोग होते हैं हम कमेटी के पास दो काम होते हैं पहला सत्संग के लिए फंड जुटाना दूसरा सत्संग का प्रचार और इंतिजाम ये हम कमेटी सीधे बाबा के संपर्क में होता है लेकिन यहां से सवाल उठता है कि हम कमेटी के पास पैसा कहां से आता है हम कमेटी में अधिकतर सरकारी अधिकारी और कर्मिचारी होते हैं कमेटी की यही लोग सत्संग का पैसा लगाते हैं, पैसे समास की कारूबारी और बड़े लोग देते हैं। लेकिन यहां भी एक बड़ा खेल होता है हम कमेटी के जरिये जो पैसा सत्संग के नाम पर खर्च किया जाता है क्या वो एक नंबर का होता है ये भी एक बड़ा सवाल है बाबा के भक्त आम आदमी ही नहीं बलकि बड़े बड़े पदों पर बैठे सरकारी अदकारी भी है इस्थानिये लोग बताते हैं कि बड़ी बड़ी गाडियों के साथ लोग आते हैं जो कि बाबा के भक्त हैं वहीं ऐसे भक्त दान लिस्ट में अपना नाम लिखवाना नहीं चाते हैं लेकिन बाबा के पास ऐसे भक्तों के लिए एक गुप्तदान का आप्शन है। लोग ये भी बताते हैं कि यही गुप्तदान बाबा के लिए सौने की खदान है।